हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो डिम्पीज किचिन, हैप्पी दिवाली एडवांस में आपको धेर सारी सुपकामनाओं के साथ आज हम बनाने जा रहे हैं क्रंची गोबी, क्रंची गोबी सर्दियों के मौसम में बनाईए क्योंकि अच्छी गोबी आती है, इसमें कोई कीड़े वगेरा भी नहीं आते, इसके लिए मैं दो गोबी लूँगी, उसको अच्छे से वाश कर लेंगे और मोटे मोटे पीसों में काट लिया है, इसको मैंने देखिये, और इसमें पानी नहीं होना चाहिए, बिलकुल सूख जाना चाहिए पानी, इस तरह मैंने इसको मोटे काटे का यूज करूँगी बनाने के लिए, ये मैने चावल को मिक्सी में आटा बना लिया, इसका दरदरा, कड़ाई में प्रियिट कड़ाई है, इसमें में मस्टर्ड ऑल डालूगी, दो बड़े चम्मत मैंने इसमें मस्टर्ड ऑल डाला है क्योंकि इसमें अउयल ज्या यह मैंने इसमें गोवी को एट किया है इसके बाद हम मीडियम फ्लेम रखेंगे गैस का उपर से नीचे गोवी को अच्छे से पलट लेंगे और मीडियम गैस पे गोवी को पकने देंगे इसमें हम रेट चिली पाउडर एड करेंगे टार्मिरिक पाउडर एड करेंगे ठोड़ा और इसमें धनिया पाउडर को अच्छा से डालेंगे क्योंकि धनिया का स्वास सब्जी में अच्छा आता है सारी सबजियों को पलटते रहेंगे बीच-बीच में, गैस को मीडियम ही रखें, यह देखिए, इसमें हम एक चम्मस सौर्ट डालेंगे, क्योंकि गोवी मेरी ज़्यादा है, आप अपने टेस्ट के इसाब से डालें, और 5-7 मिडियम फ्लेम पर हम गोवी को पकाते रहेंगे, लगबग मेरी गोवी पक रहेंगे, इसको हम 5 मिडियम गैस पर पकने देंगे, जिससे मेरी गोवी अच्छी से पक जाए, इसके बाद हम इसको क्रंची गोवी बनाने के लिए राइस फ्लार डालेंगे, 4 बड़े चम्मत मैने इसमें राइस फ्लार डाला है, आप अपने टेस्ट के इसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसके बाद हम इसको राइस फ्लार को उपर से नीचे अच्छी से पलट देंगे, जिससे सारी गोवी में अच्छी से ये मिक्स हो जाए, अब क्यूंकि राइस फ्लार भी हमारा थोड़ा कच्छा रह सकता है, इसलिए हम इसको थोड़ा सा ढख के कवर करके, तीन मेट से चार मेट तक इसको हम ढख कर पकाएंगे, जिससे हमारा राइस फ्लार जो हमने डाला है, अच्छे से पक जाए, ये देखिए, बिलकुल मेरी क्रेंची गोवी बनकर तयार हुई है, ऐसा स्नेक के रूप में, बहुत अच्छी लगती है, सर्दियों के मौसम में इसको ट्राय करके जरूर देखिए, इसमें क्रस्ट करके कसूरी मैथी अट करेंगे हम, और चौप किया हुआ हरा धनिया डालेंगे हम, फ्रेस कॉरियंडर है, जो अच्छा फ्लेवर देगा इसमें बहुत, आपके बच्चे कम खाते हैं, तो कम धनिया डालें, इसके बाद हम इसमें चाट मसाला एट करेंगे, जो इसको अच्छा फ्लेवर देगा, और इसमें हम मैगी मसाला डालेंगे, जो बजार में मिलता है, जो बच्चों को खाने में भी अच्छा लगता है, मैगी मसाला डालकर आपके बच्चे सारी क्रंची गोवी चट कर जाएंगे, इस आप जरूर ट्राइ करिए सर्दी के मौसम में ये मेरी क्रंची गोबी तयार है ऐसा स्नैक आप इसे पराटे के साथ रोटी के साथ चावल के साथ खा सकते हैं मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आप इसे शेयर करें लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भोलें न और आप अपने विचार मेरे साथ शेयर कर सकती हैं कमेंट्स करके आपको मेरी क्रंची गोबी या और अदर रेस्पी कैसी लगती हैं कमेंट करके जरूर बताएं और आप किस तरह की रेस्पी बॉन करते हैं जरूर बताएं मैं ट्राइ करोंगी आपको उसका वीडियो झाल झाल